क्या होता है, क्यों होता है, कोई पाता है, कोई खोता है। नमस्कार, मेरा नाम है सुशील सिंह। इलेक्शंस आ गए हैं, बिल्कुल हमारे सर पे हैं 2024 के। और अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे, जब 2014 में Narendra Modi अपने पद की तरफ बढ़ रहे थे, 2013 में, 2013 से मेनली उन्होंने मेहनत करना शुरू कर दिया। तो बहुत सारे actors एक्ट्रेसेस थे जिन्होंने Narendra Modi के खिलाफ जनता में एक माहौल तैयार करने का प्रयास किया था। ए लिस्टर्स तो नहीं है उसमें मुख्य रूप से, पर अ, जो दूसरे actors हैं, अच्छे actors हैं, विदाउट अ डाउट actors ठीक हैं, बट इन्होंने Narendra Modi के खिलाफ, directors हैं, actors हैं, और उसमें एक तो मेरा भी फेवरेट एक्टर और डायरेक्टर है, सबने Narendra Modi के खिलाफ उल्टा सीधा बोला था। लेकिन ए लिस्टर में एक व्यक्ति है जिसका, जिसने जेन्युइनली अपने कंसर्न रेज करे थे। उसको देखिए, हर चीज़ को हम अपनी दृष्टि से देखते हैं, हमारा अपना नज़रिया है हर चीज़ को देखने का। उसके पीछे मुख्य कारण है कि किस माहौल में हम बड़े हुए, उसी से हम अपने अपने दृष्टिकोण बनाते रहते हैं। Amir Khan जो है, इसने एक बार, शायद ये बहुत पुराना इंटरव्यू है, वॉक द टॉक में Narendra Modi के के बारे में उसने क्या कहा था, ये देखते हैं इस वीडियो में। उसके बाद अब उसके क्या विचार हैं ये भी देखेंगे हम। ये देखिए, आप वीडियो देखिए।
I realize that that there is a lot of uh, poison that can be spread in people's minds. And for example, this case of, you know, what happened in Gujarat was really appalling. According to me, somebody like Modi uh, is, I mean, there were Indians killed over there. There were innocent Indians who were killed. It's completely irrelevant whether they were Hindus or Muslims or Christians or Parsis or, or Sikhs. Yeah. There were Indians being killed by a, by a leader who's supposedly a leader, and he is responsible, he and his uh, party, he and his people are responsible for the killings of and, and, and high trauma on thousands of Indians.
And for which no one seems to have been punished so far.
You know, in the news nowadays you have this, uh, the US rejecting the visa for Mr.
Yeah.
Modi, and, and that has become a thing of national honor now. Our reaction is that first of all, we should say, hey, we didn't penalize a person who's been killing innocent people. Somebody else is raising a voice. That, that voice may be America, it may be, I don't care who it is. So instead of, instead of us saying, hey, wait a minute, maybe we should have taken <laughs> cognizance of this much earlier.
Right.
Uh, and since we haven't, let's take cognizance of it now. That is, I feel, the approach that...
माफ़ कीजिएगा, बहुत लंबा हो गया ये वीडियो। ये दरअसल क्या है कि एक व्यक्ति जो है वो Amir Khan, भारत के करंट प्रधानमंत्री के बारे में, जब वो गुजरात का मुख्यमंत्री था तो किस प्रकार से बायस्ड ओपिनियन है उसका, मतलब लोडेड है, बायस्ड है, एक कैसे समझाऊं ये इस तरह का ओपिनियन जो कंप्लीटली नेगेटिव ओपिनियन।
यहां तक कि ये व्यक्ति अमेरिका के द्वारा, किसी तीसरी शक्ति के द्वारा Narendra Modi को वीजा नहीं दिए जाने पे प्रसन्न है। और ये फिर ये कह रहा है कि, ध्यान से सुनिएगा, लास्ट में क्या कह रहा है कि हमें सजा देनी चाहिए थी Narendra Modi को, चलो अमेरिका दे रहा है वीजा नहीं देके। अब मैं ये समझ नहीं पाता हूं, केंद्र में इसके जो समर्थक लोग थे, जिनके ये सच्चे मन से समर्थक करता है, कांग्रेसी लोग, इसने आज तक कभी राहुल गांधी पे कमेंट नहीं किया कि राहुल गांधी मानसिक रूप से थोड़ा कमजोर है पॉलिटिक्स में, कभी नहीं बोला। इसने कभी नहीं बोला कि सोनिया गांधी के अंदर भी ये कमियां हैं या मनमोहन सिंह की कुछ कही हुई बातें ठीक नहीं हैं। ही ये बात कर रहा है आइडिया ऑफ इंडिया। आपको पता है आइडिया ऑफ इंडिया का मतलब क्या है? अब मैं ये समझ नहीं पाता हूं कि कि इस तरह की चर्चाएं जब हो जाती हैं, जो सिंपलिस्टिक अप्रोच, जैसे Amir Khan कह रहा था अपने वीडियो में या मुक्तदिर खान कह रहे हैं अपने वीडियो में, अब आप उस पर आ जाइए। Amir Khan का एक और वीडियो आ गया है मार्केट में, जो अभी मन की बात का जो शायद सौवां एपिसोड या कुछ तो था, या जिसमें Amir Khan गया था, या हजारवां एपिसोड था, जो भी रहा होगा। Amir Khan, अब सुनिए उसका क्या, अब उसका कैसे विचार बदल गए, सुनिए ध्यान से।
I think it's a very important piece of communication that the leader of the country does with the people, discussing important issues, putting forward thoughts, giving suggestions, leading. That is how you lead, by communication. You know, you tell your people what you're looking at, how you're seeing the future, how you want their support in that. This is what is a very important communication which I think happens in Mann Ki Baat here.
अब Amir Khan का कहना भाई मैं तो महान लीडर हो गया है। तो 2002 से पहले, 2002 में दंगे हुए, उसके बाद Amir Khan के कुछ और अप्रोच है। 2002 के दंगे खत्म हो गए, Amir Khan ने कुछ और बोल दिया Modi के बारे में। इसकी Amir Khan की फिल्म याद है, रंग दे बसंती आई थी, जिसमें योजनाबद्ध तरीके से भगवा रंग लपेटे हुए लोगों को गुंडा दिखाया गया था कि सारे गुंडे हैं, सबके सब गुंडे हैं। सरकार कांग्रेस की थी, केंद्र में सरकार कांग्रेस की है, पिक्चर बन रही है उसमें सरकार बीजेपी की है और वो दंगे करवा रही है। रंग दे बसंती दोबारा देखिए आप फिल्म, मुझे ही पसंद आई थी क्योंकि उस समय तक मुझे नुआंसेस नहीं समझ में आते थे, ये लेफ्ट द्वारा प्रायोजित बारीकियों पे ध्यान नहीं जाता था। अब ध्यान जाता है तो ऐसा लगता है कि बाप रे बाप कितने गहरे में बैठे हुए हैं ये लोग। अब आइए बात करते हैं, भारत सरकार में मंत्री हैं आदरणीय Smriti Irani जी, इन्होंने Narendra Modi के बारे में क्या कहा था याद है 2004 में कि Narendra Modi जी को रिजाइन कर देना चाहिए।
यही Smriti Irani जी। रजा मुर, मैं उन actors के नाम बताता हूँ जिन्होंने इनके Modi जी के खिलाफ कुछ ना कुछ जरूर कहा है। चलिए कमाल आर खान साहब हैं, उन वो उन्होंने तो कहेंगे ही कहेंगे। और रजा मुराद हैं, काफ़ी वेटरन एक्टर हैं बॉलीवुड के, उन्होंने भी कहा नेगेटिव। चिरंजीवी साहब हैं, वो भी बहुत अच्छे एक्टर हैं, उन्होंने भी कहा। राखी सावंत को चलो let's not get into Rakhi Sawant matter. उसके अलावा तिग्मांशु धुलिया ने कहा कि उनका अलीगढ़ मुस्लिम विद्या, अच्छा ये समझ में नहीं आता कि जब मैं अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में जाऊंगा तो ऐसी बात जरूर करूंगा जहां तालियां बज जाए। तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में जाइए आप, विनायक दामोदर सावरकर गाली दीजिए, देखो क्या तालियां बजती हैं। सिमिलरली वो वहां गए अलीगढ़ में, कहा कि I am not a Modi fan and it will be sad to see him as the PM. Tigmanshu Dhulia ji हैं। हंसल मेहता नाम का एक व्यक्ति है, मैंने तो ज़्यादा पढ़ा नहीं इसके बारे में। An appeal to the voters, vote for the secular party, BJP को वोट ना करें, बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है, ऐसा कहा था। उसके अलावा Smriti Irani का नाम है। तो ये बहुत सारे actors हैं जो Narendra Modi के खिलाफ बोलते रहे हैं। मैं हमेशा, देखिए, मैंने भी Narendra Modi को बहुत बार क्रिटिसाइज किया है, मैं हमेशा करता हूँ Narendra Modi को क्रिटिसाइज, पर मैं पॉलिसीज पे क्रिटिसाइज करता हूँ। जैसे Amir Khan का जो क्रिटिसिज्म पहले वीडियो में है, वो भी ऐसा लगता है कि बायस्ड फीड मिला है उनको, ऐसा कुछ जिस पे वो बोल रहे हैं। और अब वाला Amir Khan ऐसा लगता है जो इस Narendra Modi के जगन्नाथ से, या जगन्नाथ बोलते, जगन्नाथ अंग्रेजों ने बना लिया हमारा, उससे हार गया है। मन में तो वही सोचता है वो, मन में उसके वही नेगेटिविटी है, पर वो सामने नहीं बोल सकता। हिंदुस्तानी जो एक्टर एक्ट्रेसेस है ना, उसमें केवल एक व्यक्ति अभी तक मुझे ऐसा दिखा है जो जिसको डिसेंट भी कैसे करते हैं वो पता है, उसका नाम है शाहरुख खान। शाहरुख खान ने डिसेंट भी ढंग से करा है, उसको अगर प्रॉब्लम थी उसने प्रॉब्लम भी ढंग से अपने तरीके से अपने लहजे में बताई है, और जो अच्छाइयाँ हैं उसको भी अपने लहजे में उसने बताई है। जैसे कि अगर आपको याद होगा, शाहरुख खान ने अभी रिसेंटली जब नया पार्लियामेंट बना था, ये वीडियो देखिए शाहरुख खान का नया पार्लियामेंट के टाइम पे।
आपको पता है इस वीडियो के लिए शाहरुख खान को कितनी गालियां पड़ी हैं? बिक गया है तू, तुझे खरीद लिया गया है, तू मुसलमान नहीं रहा, तू मोमिन नहीं है, तू कलंक है, तू ये है, तू वो है। वो व्यक्ति केवल अपने पार्लियामेंट की बात कर रहा है और कुछ नहीं बोल रहा। ना उसने Narendra Modi का नाम लिया, ना उसने बीजेपी का नाम लिया। उसने पार्लियामेंट को देखा, उसने बोला यार such a beautiful place, I should be talking about it, and he spoke about it. उसको इतनी गालियां पड़ी। उनका ये मन है, जो लोग जो लोग ये गाली देने वाले हैं ना, ये वही लोग हैं जिनके लिए कल सोनिया, राहुल और खड़गे Modi जी के उसमें नहीं गए। भारत के प्रधानमंत्री के लाल किले में, लाल किले में लगभग पहली बार ऐसा हुआ है कि ऑपोजिशन के मुख्य लीडर नहीं गए, उन्हीं लोगों को खुश करने के लिए जो लोग शाहरुख खान को गाली दे रहे हैं। और एक बात, Narendra Modi को पॉलिसी पे क्रिटिसाइज करिए। जिस तरह से आप लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, उसकी मीटिंग स्किप कर रहे हैं और देश में डेमोक्रेसी की घटिया मिसाल पेश कर रहे हैं, यकीन मानिए Narendra Modi 2024 फिर जीत जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।